प्रणाम दोस्तों मैं आन्या Blessings Audio Team दिल्ली से आपके समक्ष प्रस्तुत करने जा रही हूँ शून निर्ची द्वारा रचित कली हनुवानी का प्रतम अध्याय प्रस्तावना घने जंगल की एक साधारन दुपहर में अधेड आयू के दो लोग एक पेड की यार में शिपकर बैठे थे ऐसा लग रहा था जैसे वे आदिवासी हों परन्तु उनके नकली भेश से उपर डाल पर बैठे शान पक्षी भी भ्रमित नहीं थे जंगल की चीटी भी बता सकती थी कि वे दोनों भारी थे उनकी द्रिष्टी दूर लकडी चुन रहे एक आदिवासीों के समूपर थी एक और दिन व्यर्थ हो गया हे हनुदाश जी अब तो हमें मान लेना चाहिए कि इन आदिवासीों में कोई विशेश बात नहीं है कहां हम मान बैठे थे कि ये जन चिरन जीवी हनुमान जी को देख सकते हैं खोदा पहाड निकली चुहिया एक बहारी पुरुष गहरी श्वास छोड़ते हुए बोला हनुदाश जी ने भी कहा ठीक कहते हो आप स्वामी जी हनुदाश जी के मन का एक कोना अभी भी आदिवासीों के पती उच्सुक था वे स्वामी जी तथा अपने एक अन्य साथी के साथ पिछले कई दिनों से इस आदिवासी समाज की गुप्तचरी कर रहे थे वे तो हनुमान जी के परम भक्त थे वे हनुमान जी और इन आदिवासीों के मध्य स्थापित पवित्र गुरु शिश्य सम्बंध पर शोध कर रहे थे वे जानते थे कि हनुमान जी चिरन जीवी हैं और सहस्त्र वर्ष से इस धरा पर विचरन करते हुए भक्तों की सहायता करते आ रहे हैं हनुदास जी का जन हिंदू धर्म में नहीं हुआ था उनके लिए अपने धर्म का अर्थ भी केवल दान दक्षना था तब वे हनुमान जी के दास ना होकर कैनरा देश की टरॉंटो नगर में एक कुलीन जीवन शैली के दास हुआ करते थे उनके जीवन ने परिवर्तन तब आया जब उन्होंने पहले अपनी पत्नी को एक दुरगटना में खो दिया और उसके बाद अपने पुत्र भी मादिक पदार्थों और मनव दलता नामक मानसिक रुबड़ता की भेट चड़ गया विशेशकर उनकी पुत्र की धीमी मृत्यूना उन्हें जग जोर कर रग दिया अपने पुत्र के अंतिम संस्कार के दिन उन्हें अपने भीतर एक विच्चेत्र से शून्यता का आभास हो रहा था यहां तक कि शूनिता का अभास भी मन पर बिना कोई छाप छोड़े आर पार हो रहा था कोई दुख नहीं, कोई पीडा नहीं, कोई पच्तावा नहीं सब कुछ तो उनके पुत्र के साथ चला गया था रह गई थी तो शूनिता और संभवतह शूनिता भी चली गई थी परंतु शूनिता के जानने के पश्चाथ भी तो शूनिता रहे ही जाती है अंतिम संसकार के पश्चाथ उनके भाई और वे घर जा रहे थे उनके भाई गाड़ी चला रहे थे और वे खिड़की से बाहर शूने में जाक रहे थे तब ही अचानक एक विचित्र दृष्य ने उनके मन को पुनह सक्रिय कर दिया तिलस्मी वानर, अद्भुद वानर उड़ रहा है देखो उनके मुख से अनायासी निकल पड़ा था उन्होंने साथ में चल रही एक गाड़ी के उपर एक विशाल घने बालों वाली आकरिती को सहचता से मंडराते देखा था अद्भुद वानर जैसी सजीव आकरिती थी वह गाड़ी के साथ साथ और गाड़ी की ही गती से उड़ रही उस आकरिती का शब्दों में वण्नन करना असंभव है ऐसा कुछ नहीं है भाई वहां आपको विश्राम की आवशकता है उनके भाई ने संबेदना पूर्वक सिर हिलाती वे उत्तर दिया था उनके भाई ने संभवता सोचा था कि पुत्र की मृत्यू के कारण उन्हें पागलपन का कोई दोरा पड़ा था ध्यान से देखो तद पश्चात उनकी वाणी को अचानक विराम लग गया क्योंकि खिड़की के बाहर जब उन्होंने पुन्धा दुष्टी डाली तो वे तिलस्मी प्राणी वहां नहीं था साथ में चल रही गाड़ी की छट पर पूर्टह खाली थी सिवाए एक छोटे से भगवा धर्च के जो दिव्वे प्राणी कुछ पल पहले उर्दा दिखाई दिया था उसके जैसी एक छोटी सी आकरिती अब उस भगवा धर्च पर अंके दिखाई दे रही थी वह आकरिती कोई और नहीं अपितू चिरन जीवी देव हनुमान थे उस गाड़ी में एक दिव्वे पुरुष विराजमान थे उनके शान चहरे पर लंबी दाड़ी सज्जित थी आगे चलकर वे महा पुरुष हनुदास जी के गुरू बने कुछ महिने पश्चात हनुमान जी ने नगर टोरॉंटो में अपना सबकुछ छोड़कर और अपनी पुरानी फैचान त्याकर भारत आ गए गुरुदेव ने उनको नया नाम दिया हनुदास इस नाम का अर्थ है ऐसा मनुष्य जिसने अपना जीवन हनुमान जी को समर्पित कर दिया हो गुरुदेव ने उर्तेवानर के दिव्वे द्रिश्य को प्रतिपादित करते हुए कहा था हनुदास वह आपका मतिभ्रम नहीं था उस दिन आपने सचमुच में चिरन जी भी हनुमान जी के दर्शन किये थे चुकि मैं दुख वो अज्ञान से तरस्त आत्माओं को सही राष्ता दिखाता हूँ बहुत चारी बुरी शक्तियां मुझे शत्रू के रूप में देखती है हनुमान जी उन्ही बुरी शक्तियों से मेरी रक्षा करने के लिए मेरे साथ रहते है अपनी लज्जा को मिटाने है तू वे शीकृता से बोले अवश्य गुरुदेव वह कोई मतिभ्रम नहीं था मैंने तब हनुमान शब्द भी नहीं सुना था मुझे नहीं पता था कि वह दिव्य आकृति किसी धर्म के प्रस्यत देव की आकृति है संभावतह मेरे जीवन का सबसे वास्तविक अनुभव थाव है उसे एक पल में मानो मैंने पूरा जीवन जी लिया हो मात्र एक पल का दृश्यताव है उसके पश्चात हनुमान जी पुन्ह मेरी आखों से ओजल हो गए ऐसा लगा जैसे वे एक छोटी सी आकृति बनकर उस धर्ज में अंकित हो गए हो जो आपकी गाड़ी के छट पर फैरा रहा था मुझे लगता है हनुमान जी कहीं नहीं गए थे वे तब भी आपकी गाड़ी के छट के उपर अपने चिर परिचित रूप में उडान भर रहे थे किन्तु मेरी आखे उस दिव्य शक्ति उस पवित्रता को खोड़ चुकी थी जो उनके साक्षाद दर्शन के लिए आविशक होती है व्यापक मुस्कान के साथ गुरुदेव बोले हे हनुदास क्या आपको पता है महाभारत के युद के दोरान हनुमान जी अर्जन के रत के उपर विराजमान थे उन्हें अर्जन के रत की रक्षा का कारे सौपा गया था केवल पांडव और भगवान शीक्रिष्ण उनको वहाँ देख सकते थे शत्रों की आखे कुछ देख सकती थी तो केवल भै द्वर्ज जो रत के उपर भहरा रहा था और हनुमान जी की आक्रिती जो जवर्ज पर अंकित थी गुरुदेव ने आगे बताया केवल पवित्रा आत्माई हनुमान जी को देख सकती है जब आप अपने पुत्र का अंतिम संसकार करके लौट रहे थे तब आपका मन पूर्था रिक्त था जिस शण आपने हनुमान जी को मेरी गाड़ी की ओर उपर उड़ते हुए देखा था उसी शण आपका मन पुनह सक्रिय हो गया आपका मन उन्हीं चीजों में उलच गया जिन चीजों में मानव मन प्रायह उलज़ा रहता है आपका मन उत्तेजना पूर्वक उन मानसिक डिब्मों की उथल पुथल करने लगा वहां से कुछ गड़े-गड़ाय शब्द निकाल कर लाया जैसे मायावती, असंभव, भ्रह्म, कलपना आपके मन के इन संकीन प्रयासों ने आपकी आत्मा को पुनह मेला कर दिया और हनुमान जी आपको दिखाई देना बंध हो गए जब आपकी आत्मा पुनह उतनी ही पवित्र हो जाएगी जितनी उस दिविशन में थी वो आपको पुनह दिखाई देने लगेंगे गुरुदेव, मुझे अपनी आत्मा को पुनह पवित्र करने के लिए क्या करना चाहिए मैं अपने परिवार को फेले ही हो चुका हूँ यदि आत्म शुद्धी के लिए त्याग आवशक है मेरे पास तो अब त्यागने के लिए कुछ भी नहीं है तब गुरुदेव ने बोला एक जागरत आत्मा ही पवित्र आत्मा है तद पश्चात थोड़ा आगे जुकर हनुदाश जी की आखों में जागते हुए गुरुदेव बोले एक पवित्र आत्मा वह है जो जानती है कि वह कौन है और किस प्रयोजन से इस संसार से जुड़ी है यह हनुदाश की आत्मा क्या आप जानती हो कि आप कौन हो और किस उद्देश से संसार में इलीन हो उन्होंने तुरंट उत्तर दिया हाँ गुरुदेव मेरा उद्देश अब मात्र आपकी सेवा में शेष जीवन बिताना है अब मैं शेष जीवन परम सत्ते की खोज में बिताना चाहता हूं गुरुदेव शांस्वर में बोले हनुदास मैंने प्रश्ण आपकी आत्मा से पूछा था और उत्तर दिया आपके मन ने गुरुदेव की मुख पर हल्की सी मुस्कान चा गई उनके होटों से ज्ञान शब निकले आपकी आत्मा इस युग की अधिकान शात्माओं की तरह सुप्त है थोड़ी बहुत जागरती उस दिन आई थी जिस दिन आपने अपने हाथों से अपने पुत्र का अंतिम संसकार किया था यह सुनकर वे गुरुदेव की चड़नों में साश्टांग अवस्था में गिरकर अनियंदृत रूप से रोने लगे थे यह दुरबलता और रुदन आपकी आत्मा का नहीं अपतु आपके मन का है आप एक शक्तिशाली आत्मा हो जो चिरन जीवी हनुमान के साथ दिव्य बंधन में बंधी हुई है किन्तु आपका मन इस भारी संसार अर्थात माया का एक दुरबलदास है माया की पास आपके मन को नियंतृत करने के असंख्य धंग है उनमें से एक धंग है आपके तन मन पर पराई आत्माओं की घुसपैट करना तन मन एक यंत्र मात्र हैं जिसकी सहायता से आपकी आत्मा संसार के विभिन अनुभवों को जीती है आपकी आत्मा पर हनुमान जी की दृष्टी है और आपकी आत्मा की दृष्टी आपके तन मन पर होनी चाहिए अगली प्रातह वे गुरुदेव के आश्रम से निकल पड़े थे उन्हें अपने गंतव्य का ज्यान नहीं था वे निकल पड़े थे अग्यात राहों पर साथ में था तो केवल आविशक दैनिक सामगरी से भरा थेला और गुरुदेव का आशिरवाद अगले कई महीने वे भटकते रहे उस गंतव्य ही न्यात्रा में उन्हें भाती-भाती के अनुभव हुए उन्होंने सभी अनुभवों को अपने मन के कपाटों के मध्य से ऐसे पार होने दिया जैसे नदी के तटों के मध्य से जल प्रवाहित होता है यह तो तैय था कि माया का उनके तन मन से नियंत्रन समाप्त हो चुका था यह तैय नहीं था कि उनकी आत्मा जागरती को प्राप्थ हुई थी या नहीं। उनका हनुमान जी के साथ संपर्ख में होना एक आशा मात्र थी किन्तु ऐसा आशा जो तत्थे को से भी ठोस थी। चट्टान वाधी पर अंकित थे पर अंतु उन चिन्हों में कुछ विशेश नहीं था और वे यह बात अपने साथी संतों के सामने मान भी चुके थे। अपने भ्रह्मन के दोरान उन्होंने यह सीखा था कि अनुष्ठान का अनुभव उसके अर्थ से कड़ी बड़ा होता है। किन्तु मातंगो द्वारा अंकित उन सार चिन्हों का अर्थ निकालने की एक आंतरिक इच्छा उनमें जाग उठी थी। वे कोई साधार इच्छा नहीं अपितु एक अंतर आत्मा का आवाहन था। उनके दो साथी स्वामी जी एवं भ्रह्मचारी जी जो उनकी इस खोजबीन में सहायता कर रहे थे, अपनी रुची खोते जा रहे थे, खोए भी क्यों ना, इतने दिन बीट गए थे और कुछ विशेशात नहीं लग रहा था। कुछ समय पहले ही उन्होंने अपने दोनों साथियों के साथ मातंगों के मुख्या बाबा से मिलने का प्रयास किया था, बाबा ने उनको इतने शिट्चेडे भाव से ताड़ा था कि भ्रह्मचारी जी वहां से अपने रास्ते हो लिये थे, परन्तु उन्होंने स्वामी ज हो सके कि वे मातंग माहिलाएं चिरण जीवी हन्मान जी को देख सकती थी उनके कानों में मातंगों के समु में हो रही विशेश हल्चल की ध्वनिया पहुचने लगी उनकी आँखों में आशा का जुगनू टिम्टिमाया शमूं में से एक दुबली पतली युवति चिला चिला कर हवा के साथ मुष्टी युद कर रही प्रतीत हो रही थी उसकी देह मानों किसी भूत पिशाच के वश में थी उसके हाथ पैर कटी पतंग की तरफ फड़ा रहे थे समू की शेश महिलाएं आतंकित अवस्था में खड़ी थी कुछ कोई इसे काला जादू कहता है तो कोई इसे भूत पिशाचों का आक्रमन कहता है कोई इसमें दुष्ट शक्तियों का हाथ देखता है तो कोई दैवे शक्तियों का आशिरवाद हनुदाश जी इस विशे के हर पहलू को अपनी आँखों से अनुभव कर चुके थे इन लिए अपने पुत्र के अंतिम संस्कार के दिन हुआ था उस उस्षण में उन्हें सुप्त अवस्था में जान पड़ रही यह उस युफ्ती की समीब तीन प्रकाश में आकृतियां दिखाई दी वे आकृतियां ठोस नहीं थी अपितु अपने स्थान पर स्पंदन कर रही द रम मात्र थी कुछ रण वह युफ्ती उठकर बैठ गई और तत्पश्चा सीधे सामने की और लुड़क गई ऐसा प्रतीत हुआ जैसे वह किसी अद्रिश्य शक्ति के सामने साश्टांग प्रणाम कर रही थी हनुमान जी की आके उस द्रिश्य शक्ति को देख तो नहीं सक खाया और उनका ध्यान इस नए घटना करमकी और खीचा कुछ रण की पश्चात वह युफ्ती खड़ी हो गई उसके हाथ प्रणाम की अवस्था में जुड़े हुए थे वह उस अवस्था में बहुत देर तक रही उस दौरान उसके होट ऐसे हिल रहे थे जैसे वह किसी से बतिया रही थी आशर्य की बात यह थी कि उसके होटों में गती वह उसके मुख पर हाव भाव केवल हनुदास जी को ही दिखाई दे रहे थे स्वामी जी को तो लग रहा था कि वह युफ्ती शांत एवं ओश्ट बद अवस्था में ऐसे खड़ी थी जैसे प्रार्थना कर लगबग आदे घंटे के पश्चार जब वे दोनों उस थान को त्याक कर अपने ठिकाने की और बढ़ रहे थे स्वामी जी ने शास्त्रार्थ शुरू करने के उदेश से टिपड़ी की मुझे तो उस युफ्ती के विवहार में कोई विशेश शोत करने योगय बात नहीं देखी भयानक एवं हिंसक दौरा पढ़ने के पश्चार जैसा विवहार अपेक्षित है वैसा ही विवहार वह कर रही थी किन्तु हनुदाश जी के ओशास्तार्थ में अब कोई रुची नहीं थी वे मांसिक सीमाओं के पार शुन्यता में लीन थे स्वामी जी सोच रहे थ थे कि एक और दिन विर्थ हो गया था परन्तु हनुमान जी जानते थे कि उनका उस शक्ति से मिलना केवल एक डग दूर था जिस शक्ति से मिलने के लिए उनकी आत्मा तरस रही थी कुछ दिन पश्चा थी उन्होंने मातंगों द्वारा गूर लिपी में अंकित उन सार्च चक्ति में मातंगों से ऐस सहस्रों गूर चिंप्राप किये और उनमें छिपी पहेलियों के अर्थ निकाले उनके शिश्च्यों के प्रदत पूर्ण ब्रह्म ज्यान समाहित था भैप्रह्म ज्यान ला आगे चलकर मुख्यदारा कि समाज में रहने वाले भक्तों को कली हनु वाणी नामक पुस्तक के रूप में प्राव्थ होना था आज के लिए इतना ही दोस्तों धन्यवाद